जी असना अलेकूम हावर यू जी कल का जो मेच हुआ था इंडिया और पाकिसान का तो ये लोगों के अभी तक जैन में पेले तो पाकिसान ने टास भारा तो उनने फर्स्ट बेटिंग की तो जैसी उनकी बेटिंग चल रही थी रिजवान और बाबर अजम तो उनकी बेटिंग दे के काफी जो लोग थे उन्होंने बारिश होने की द्वा करना शुट करते तो वो रंस्पी इतने नहीं बने हुए थे वो जल्दी आउट होगे पहले बाबर आजम गया फिर उसके पीशे रिजवान गया फिर इस्तकार और शान मसूद ने आस्ता आस् के वन सिक्टी पे पहुचा है वरना थो इनको भी गालिया पढ़ रही थी क्योंकि यह सिलो खेल ले थे वना क्योंकि रुक्राइब्मेंट ही ऐसी थी जो दो बाकसान के बेस्टमेंट थे बाबर आजम और रिजवान यह जल्दी आउट होगे और इन्होंने काफी बॉल ज लोग खेल खेल के फिर वन सिक्टी टार्गेट पर पूचाया फिर जैसे ही जो इंडिया ने बेटिंग स्टार्ट की तो उनकी कंडिशन पाकसान से भी बुरी थी उनके जो फोर में बेस्टमेंट थे थाटी वन पे रंस पे आउट होगे उन्होंने पाकसान से भी बहुत चलो खेली थी फिर पाकसानी जो फेंस थे उनको पता लगा यार यह इंडिया की जो बॉलिंग है यह पाकसान के बेस्ट मेंट को आउट कर सकती है बाबर आजम और रिजवान ममन रिजवान को पाकसान की बॉलिंग तो उनसे काफी ज्यादा बेतर है तो फिर जैसे जैसे उन्होंने फोर्ड जल्दी आउट किये तो पाकिसान के फ्रेंड को लगा कि पाकिसान जीत जाए गया फिर विरात पुली ने सेम टु सेम जैसे पाकिसान का इस्ताकार एमन्द और शान मसूद खेला था आस्ता तस्ट खेल खेल के फिर उन्होंने अस्त तेज खेलना शूर इस्टार्ट किया तो फाइनल में जो रंस और बाल का काफ़ी डिफरेंट था वहां रंस चाहिए थे पहराम बाल पे ठाटी वन ठाटी तू चाहिए थे तो में पाकसान के बोलर थे जो हरसलौफ और शाहेंच आफरी थी तो उनको भी शक्यर टोंके लगे तो फिर काफ़ी पाकसानी जो बोलर थे फील्डर थे काफी प्रेशर में आगे तो उनका जो व्राथ गुली और इंड य को काफी फाइदा हुआ उसके बावजूस भी ये लास्ट बॉल पे लेके गए मेज को मना तो जैसे पाकिसान के फस्ट बैटन की तो टास्क पी एक तो हारी थी और दूसरा तो फिर जो मेज जो है जो फाइनल ओर में चला गया फाइनल ओर में शेफ बॉल पे 16 नंस चाहिए मुम्मद नवाद जो बॉलिंग करा रहा था तो उन्होंने अपनी पूरी पूरी कोशिश की थी यह तो उनकी पाकिसान की किसमत में नहीं था यह नो बॉल हो गया यह विराथ भॉली ने फिर एट मा फिर भी लास्ट बॉल पे मेज चला किया था एक बोल पे दो रंस चाहि की फूरी फाररण में पेले दो एक तो तास जो ए पाकिसान को फैवर में नहीं मिली उन्होंने लास्ट कर दिया टास्व तो उसके बाद फौर पाकिसान जल्दी आॉट की ए जल्दी आउटकी एक तो उसके बावश्चूद विराथ पोली की पार्टनेशिप लगई फिर स्के बाद नो बोल हो गया फिर फिरिए वाइट काफी मतलब कि पाकिसान ने गलतियां कर दी इसी वजह से इतनी गलतियां एक मेच मेन नहीं होती अगर ओगें तो फिर जितना मुछकल हो जाता है तो अभी इसी वजह से अभी तक पाकिसान के पैंस जो हैं उनके जेना वबे क किणे पाकसान ने जीता हुआ मेच हार दिया वपना तो पहले तो पाकसान ज्येसे बच़ार करा था पाकसान फेंस यह करहें भारश हो ओ फिर पान इंडिया की बचंग देकी तो अंकी पाकसा से भी कई तो यह लागश बाल तक पाकासान को जीतना चाहिए था पर नहीं उन्होंने अपनी कोशिश की क्योंकि जहां पर वाइल कप हो रहा है वहां पर बारष ज्यादा होती है अगर आगे चलके एक दो मेचेस में पाकिसान की मेचेस में बारिश हो यह तो उसमें एक पॉइंट दूनों टीम को मिलती है तो इसमें पाकिसान को लास्ट हो सब्सक्राइब कर Jennifer तो पाकिसान को अलेडी जो है दो पॉइंट होती है अभी जो पाकिसान की दूसरी मेट में अगर साउद आफ्रीका या दूसरी मेट में बारश हो गई तो पाकिसान को लास हो सकता है ओके थैंक